अलो फ्रेंड्स ये आप देख रहें केले का पोधा है जिस पे एक केला लगा हुआ है ये देखिए जिसमें पेड में ही पक चुका है दो दर्जन के आसपास केले पेड में पका हुआ है उपर में तो आज इसको हम तोड़ेंगे निचे उतारेंगे और आपको दिखाएंगे कि ये 5-6 इंज का केले का कांदी है ये और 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 गैनिक बिल्कुल देखिए याँ पे कोई केमकल्स नहीं कोई दवाई नहीं और ये रसी हमने बांद कर रखा था इसलिए ताकि ये हवा से गिरे नहीं क्योंकि वजन काफी है इसका चलिए इसको नीचे उतारते हैं ये र रसी को हटाने के बाद इसको उतारना होगा थोड़ा वजन जादा है इसलिए मेनत तो करना पड़ेगा ये रसी के सायता से खीच कर इसको हम अपने तरफ जुकाएंगे हलका इसके बाद इसे काट कर अलग करेंगे और केला का पादा तो आपको पता ही है बस एक बार में ए कार हो जाता है तो इसको अपने तरफ जुकाकर हम तोड़नेंगे और तोड़ने के बाद आपको दिखाते हैं और गैनिक तरीका से ये उप जाया हुआ केले का फल और इसके उपर का जो फल है दो दर्जन के असपास पक चुका है पेड में ही तो आपने वैसे तो केले यहां पर आपको हम दिखाएंगे और खाएंगे भी देखिए उपर में पिला जो दिख रहा है देखिए यहां पर हम दिखा रहें आपको इसका साइज ये बीच में थोड़ा सा कुछ कीड़ा लग गया था तो बीच में नहीं फल नहीं लगवा है लेकिन बाद में जो हमन तक नीचे है इसके बाद फिर थोड़ा सा गैप हो गया है क्योंकि किड़ा लग गया था ये दो फिट और ये तीन फिट चार फिट और यहां पर पांच फिट और ये देखिए आपको दिखाते हैं नजदीक से देखिए ये दो तीन फिट इसके बाद चार फिट पांच फिट और यह और उपर जाएगा अलगा देखिए पांच फिट छे इंच तो इतना बड़ा आपने अब तक साइद नहीं देखा होगा यहां पर आप देख सकते हैं एक और फिर से दिखाने कोशिज करते हैं नजदीक से देखिए यह पांच फिट छे इंच यानि छे आसक इंच आप देख सकते हैं लगातार लाइब यहां पर एक फिट यह दूसरा फिट यह तीसरा और यहां से थोड़ा सा यह गया पर रह गया है क्योंकि किड़ा लग गया था जो फल गिर जा रहा था इसके बाद हमने यहाँ पे नीम के पती या घोल डाला था तो फिर से फल लगने लगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से यह देखिए दो दर्जन के आसपास इसमें पका हुआ भी है जिसको आपको यहाँ दिखाते हैं कि बुलकुल एक ही कांधी है यह देखिए एक ही है बस इसमें कुछ गया प्रागया है फल नहीं आया है तो अब हम इसको जो यहाँ पर पका हुआ है इसको एक फल एक केला को तोड़कर और दिखाएं में इसका टेस्ट कैसा है चलिए एक निकाल लेते हैं साइज भी इसका देखिए कितना है भी है मोटापा और लंबाई सब कुछ इसका बहुत ही है देख सकते हैं आप कितना मोटा और विलकुल यह वाह क्या बात आपने अगर बहुत ही बड़िया खाया है देखने से लिए लग रहा है आपको कितना मोटा सा और स्वादिस्ट वाव बहुत स्वादिस्ट बहुत ही मिठा इतना मिठा मैंने तो नहीं खाया था आज तक क्योंकि यह पेड का पका हुआ है और बहुत ही स्वादिस्ट बहुत ही स्वादिस्ट बहुत ही अच्छा तो उमीद है आपको देखकर ही मज़ा आ गया होगा वीडियो देखने के लिए थैंक्यू सो मच्छ झाल में बहुत है